पूरा मामला कोबाली राजा का रामपु के कस्वा के मढिया चोराई का है जहां सुजीत नावक यूबक राजा का रामपु के मुख्य चोरा मढिया पर चाट का ठेरा लगाता है उसके दुकान पर कुछ सराब पी यूबक चाट खाने आए चाट खाने के बाद सामान के रुपाई मागनी को ले करवा दुकानदर पर बिगर पड़े और गाली डूने लगे दुकानदर दौरा जब गाली बेनी से मना किया गया तो सराबियों ने ठेला पलट दिया और उसक 16 पलटते हुए उसका सारा सामान सड़क पर फैक दिया। इतना ही नहीं दबंग सरावी यूबक ने अपने आपको ग्राम जी जोटा का बताती हुए जान से माने की भंगी देकर फरार हो गई जिसकी सूचना पुलिस को दी गई। सूचना पर पुलिस ने पीडिस से पूस्ताच कर आवश्यक कारवाई करने की बात कही है। सबसे बड़ी बात यह है कि कज़वे का मुख्य चोरा होते ही भी यहां पुलिस की पिकेट नहीं रहती है। और यहां भीड़वार वाले इलाके में इस तरह की घटनाएं अकसर होत है। एटा से आरवीद बीदी की रिपोर्ट एस केच लिए। लगा है उसके डाद हमकवाद में बचाने की रही उसने हमें भी मारा उनलोग सब फिर हम लोग फिसे बात तिया है। सारी की जमीर पड़ी जिया जैटा रहते हैं बोले ऑफिर यह शारी फिर जब्स थेखाएला पड़ी दें जमीर बढ़ी दितरी और और फिर चट्री हैं तो हमारे पास भर तो है된 नहीं को पाइस हैं था जानती नहीं है नेकर चान का शह्टान अनक्समान कर गए अबोले कले से ठेले भी मलेवाई हैं अकल फिरांज के मारेंगे तुमको अच्छा क्या बोलो को सरावरा पीए हुए थे हुए थे हुए थे हुए